नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते करकर आशीवालों दोस्तों आपको बता दे कि जिवन में पहली बार यशी घटना आप शबी के जिवनकाल में होने वाले हैं है ज्यांदोसमों आपको बता दे की अब आपकी जूनिकाल में अब यह में निर्मान boundary ढाप श्रोक एंड़क में बैठ चुके हैं वह सुथ मुझाने को बतने वाले श्योंगे चैसे दोसों आज कि व्डियो को आप बिल्कुल ही मिश्ना करें दोस्तर बेकर ईन्डे को बैते आफ बैत आने वाले हैं जो बाते हम आपको शमझाने वाले हैं दोस्व अगर आप उन्हें जान लिए दोस्व आपने जुनकाल के शभी सुखों को हाशिल कर लेंगे पहले दोस्व परतम जो भी शरी के शच्चे भक्त वीडियों को देख रहें दोस्व भगवान शुरुदेव के लि वीडियो को आप अंत तक दिखेगा कि दोस्व कई लोग एशे हैं जो वीडियो को आदे दूरे देखकर छोड़ देते हैं और बात में उनकी शिकायते रहती है कि हमें यह बाते हमारे केश होंगी तो दोस्व आपकी जुनकाल की हर परिशानियों का शुमानान इस वीडिय हो आने वाले हैं इन्हें श्रभी के बारे में इस्तारशी हम बात करेंगे तो आई दोस्व बात करते हैं शुरुआत करते हैं बहुत ही अच्छी और बहतरीन बात से जो कि दोस्व आपको अपने अने वाली जुनकाल में याद रखने हैं अपने जुनकाल में ढालने हैं इ एक फकिर नदी के किनारे बैठा था किसी ने पूछा बाबा आप यहां क्या कर रहे हो फकिर ने कहा इंतजार कर रहा हूं कि पूरी नदी बहजाए तो फिर मैं पार करूं उश्वत्ती ने कहा केशी बात करते हो बाबा पूरा जल बहने के इंतजार में तो तुम कभी नदी पार कर ही नहीं पाऊंगे जया दोसों और फिर फकिर ने कहा यहीं बातों में तुम लोग को शमझाना चाहता हूं कि तुम लोग जो सदा कहते हो कि एक बार जीवन की जमेदारियां पूरी हो जाए फिर मौज करूं घुमूं फिरूं श्रब से मिलूं शेवा करूं जैसे दोस्व और आपके भी जुनकाल में कोई दुख कोई शमझाय चाहिए तो दोस्व आप इन्हें बिल्कुल अपने जीवन का बोज ना मानें कि दोस्व यह जीवन जीने के जरीयों होते हैं जिया जिवन जीने का क्या मतलब है जिए दोस्व और आपको यह बाते अच्छा या बातों को आप शुच पाए हैं तो दोस्तों इस बात के लिए एक लाइज जरू करें और कमेंट बॉक्ष में इनके लिए लिख दें जैस्री कृष्णा रादे रादे तो आई दोस्तों से इशाद बात करते हैं कि भगवान शुंधेव आपकी राशी में बिर्ब्रबान हैं और अब आप शुवे की जुनकाल में आपके परते चुट में क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं दोस्तों आपका अपने व्यक्तितु और रहन श्रहन के प्रती अधिक सजग रहना मित्रों और श्रहियों के भीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छव भी प्रकार के लेंदेन में शावधनी रखें शाथी धोका हो शकता है दोस्तों और आप किशी आर्थिक प्रिशानी में भी इससे उलज जाएंगे भूमिश व्यक्ति जो भी ख्रेट पुरोत करते शमय कागजदों की अच्छी तरह से जांच करवा लें यह आपके भुष यहांत मता ओजिय्यक झएंद यृण का दिखा शकता है दोश हैं दोसरों को बदलने का जिद और कि रिलेशनसीप को खराब होने के लिए दुसरों को ज supply आरशेंगों कंशे दुर करना है दूस्तों खूद के दौर होँए गलतियों की जिमिदारी उठाने आपको रही है वाद बच्चों की किलकारी शुमद्य कोई सुप शुचना भी गरमें मिल सकता है जिस से उससा भरा भरा बह Además रहेगा शाधी दोस्तों किसी हटके हुएे काम को गत्युद्यों को आपको अपने तरीके से समालें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांदोस्तों यश्मय आपके लिए कठी लग रही है उतनी कठना यह आपके जिवन में नहीं है केवल आपके विचारों द्वारा आप जो है खुद को तकलिफ दे रहे हैं इसलिए द पता दें कि दोस्तों यह में घर के नविक्रा नत्वा रख रकाव शमंदी उजनाओं पर विचार विवश हो सकता है किसी समाजी करतिद्यों में अभी आपका महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी यह में बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या सकती है तो दोस्तों सबसे खास इस बात पर आप ध्यान रखें अपने वहवार और विचारों में बदलाव लाने के लिए कुछ आत्में चिंतन भी आप यह में करें इसको बाहत दोस्तों आपको अपनी गलती सुधारने का आउश्वर भी यह में प्राप्त होगा इसलिए दोस्तों पेश्वी का निवेश करना कुछ दिनों के लिए आपको शमयों के लिए आपके टाल दें तो आपके लिए बैतर होंगे इसको प्राप दोस्तों यह आपको बता दें आपके लिए शमयों के दोस्तों अपने परिवार के लिए किसी प्रकार की मुद्दे पर करें पैस्तितियां आपके लिए यह में अनुकुल रहने वाली है इसको प्राइब दोस्तों जो है अपने शवाव विचारों को शकार्ट में बना कर रखें कभी कभी आपका संक्लानों शवाव दूसरों के लिए प्रिशानी का कारण भी बच रखता है यह आवर के बेकार की दिये गए कामों के बारे में दूसरों के दोवारा पर शवाव मिलने की अपिक्षा रखना आपके लिए तकलिप दायक हो रहा है इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा यश्व प्राफ्त करने की सोच रखकर आगे बढ़े दोस्तों आपको आपके अंदर की सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और काम के परते निष्टा को आगे बढ़ाना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यह में अगर आपके केरेशYour को लेकर बात करें तो यह मिइन आपके वहाइशाख के राज़ के रहेंगे जयाधा सबन रहेंगे समय होंगे पक्की बिल का समय होंगे आपको बता दें कि यश में कारी छेतर में कुछ खास फेसली लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो तुम बहतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने की अपेच्छा अभी वर्तमान पर अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशा व्यक्तियों को किसी ओफि से आपके कार्येट निर्विक ने पूर्य हो जाएंगे दोस्तों कारेसितल पर सटाव की फटिदियों पर ध्यान देना दी आपके लिए जरूरी होगा क्षा पूदर को अधिक बहतर बनाने में आपको ध्यान देना चाहिए था कोई महत्पुन और भी आपको मिलने की शमाना बन रही है यह मार्केटिंग और शंपर्क शुत्रों को और अधिक मजूद करने का शमय होगा दोस्तों आपको बदा दें कि यह शंपर्क शुत्र आपके भुष के लिए बहुत ही महत्पुन शाब्द होंगी तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्राण तो यह में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में अपने वेस्टम समय में जुआ परिवार के लिए कुछ समय निकलना आपको समय को मदूर रखेगा तथा परिवार में भी खुशियाले भरा वातरों इसको प्राण दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे आपके प्रेम जीवन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साती के शात उचित तालमिल बिठा कर रखने के लिए आपको सयुग आवश्रक है बिवातर शमंदों से दूरी बना कर इसको प्राण दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पती पदली दोनों ही वैस्ता के वज़र से घर पर शमय नहीं दे पाएंगे प्रंतु घर का महौल जो एक खुश्रमा बना रहेगा किसी भी परकार की चिंता ना करें इस जरूर ध्यान दे इसको प्राण्तू यह में आपके श्वास्त के लिए समयोंगी आपको बता दे कि दोस्तों एलर्जी वह फिर खांसी ज्चाम की स्कति रहेगी लपरोही ना बरते अपने श्वास्त का ध्यान रखना यह समय आपके लिए आवस्टोंा होगे इसको प्रां प्रवाई में बरतना इसमें आपके लिए उचित नहीं होंगे और इन सबी चीजों का ध्यान जरूर रखें ये आपके स्वाथ लिए ही बहतर होंगे